तो इधर जो G-1 residential building आप यहाँ पर देख रहे हैं तो इसमें हमने 4 bedroom एक एक फ्लोर में यहाँ पर create किया है तो एक एक फ्लोर में 4 bedroom इसका मतलब दो फ्लोर में 8 bedroom okay तो यहाँ पर font का जो elevation है हमने simple इस तरीका से रखा है यहाँ पर देखिए जो balcony है यहाँ पर हमने ऐसे balcony यहाँ पर window यहाँ पर door create के आए ठीक है font site का जो door है यहाँ पर गर के आने के लिए अंदर आने के लिए इस type का design रहेगा तो इसका top जो है ऐसे आपको design इधर दिखाए देगा तो simple इहाँ पर door modern type का door इहाँ पर हमने इस्तिमाल किया है यहाँ पर stair का जो देखिए head room में ऐसे हैं ground floor के बाद fast floor में इहाँ पर दो डोर इधर रहेगा इसके बाद देखिए इधर एक पूरा जो open area यहाँ पर balcony रहेगा उसके बाद next time इधर जाएंगे देखिए इधर भी हमें दो balcony मिलेगा उपर नीचे में तो टॉप जो है इधर रूप area में हमने ऐसे रूप में भी इस टाइप का परफिट वाल क्रेट किया है ठीक है साइट का जो window है इसका जो चाजा एरिया जो design है हमने simple इस टाइप का किया है तो इसमें जो four bedroom है उसके बाद में हम बात करेंगे तो ऐसे आपको दिखाए देगा building का outside inside top side में ठीक है design जो है इसे रहेगा चलिए इसका अंदर का जो पार्ट है यहाँ पर हम create करके आपको साथ share करते है अंदर में क्या-क्या है देखें तो अगर हम इधर जो पार्ट है इसका हम उपर के तो थोड़ा सा लेकर जाएंगे one two three four bedroom kitchen यहाँ पर आपका attas toilet common toilet इधर भी semi रहेगा four bedroom के साथ four toilet यहाँ पर kitchen यहाँ पर dining drawing area ठीक है यहाँ पर ऐसे रहेगा तो furniture layout अगर हम यहाँ पर create करें क्या है जो है इधर एसे bed रहेगा हर एक bed के साथ एक-एक toilet तो four bedroom with attas toilet ओके जी प्लस one रहेगा उपर नीचे में तो हम इसलिए same दिखाया इधर तो इसका measurement हम यहाँ पर यह room के साथ जो एक-एक measurement हम यहाँ पर add करके देंगे तो इधर देखिए एक-एक measurement अगर set करने बहले हैं हम इधर 12 feet और इधर 14 feet तो इधर देखिए 12 into 14 तो हमने टेक्स्ट यहाँ पर ऐसे लिख के देंगे इधर भी same ही रहेगा और इधर हमें जो measurement मिलेगा देखिए 11 इधर 13 ओके तो क्या आएगा 11 into 13 सेम इधर आएगा तो इधर आपको जो यहाँ पर measurement है यहाँ पर मिल गया है उसके बाद देखिए kitchen area 7 feet 5 और 9 इसका मतलब 7 feet 5 into 9 kitchen area ओके तो ऐसे करके आप बाकी जो room है इसका भी measurement यहाँ पर मिल जाएगा जो है stair तो इसका total जो इसका जो total measurement क्या है देखिए यहाँ पर हम measurement जो इसका यहाँ पर add करेंगे 41 feet और इधर देखिए हमें actual measurement है इधर से मिलेगा 32 और यहाँ पर 41 तो यहाँ रहेगा measurement इसका अंदर आपका design यहाँ पर आपको मिल जाएगा तो simple फोर बेडरूम के साथ आपका house design इधर मिल ले है तो आपको step का plan design पसंद आए तो like और share कर देना तो यहीता plan और design okay font elevation 2D और 3D आपको पसंद आए तो like और share कर देना तो thank you watching this video